September we met. I could tell.
Hello beautiful people, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? tarot lovers 111 पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है गाइस। गाइस आज pick a card reading कर रही हूँ और एक सवाल आप सभी के लिए, आपके पर्सन आपसे क्या कहना चाहते हैं जो वो कह नहीं पा रहे हैं, जो वो आपको समझा नहीं पा रहे हैं, जो वो आपको दिखा नहीं पा रहे हैं सेपरेशन या फिर ब्रेकअप के बाद, ठीक है। तो ये सारे सवाल आज की रीडिंग का टाइटल है और इन सवालों को ढूँढने की हम कोशिश कोशिश करते हैं रीडिंग के ज़रिए। समझ गए गाइज, आपके पर्सन आपसे क्या कहना चाहते हैं, क्या बताना चाहते हैं, क्या सुनाना चाहते हैं और क्या आपसे शेयर करना चाहते हैं। समझ गए गाइज, आपको उनकी फीलिंग्स पता चलने वाली है, उनकी जो हिडन फीलिंग्स है, सीक्रेट फीलिंग्स है, ट्रू सच्ची भावनाएं जो है, है ना, वो आपको आज की रीडिंग में पता चलने वाली है। तो अपडेटेड रीडिंग मैं कर रही हूँ। पाइल सिलेक्शन पर एज यूजुअल आपको अपने पार्टनर का नाम का पहला अक्षर सेलेक्ट करना है। आज मैंने ऑप्शंस नहीं रखे हैं, जस्ट सिंपली नेम का पहला अल्फ़ाबेट रखा है, तो आपको इसी से ही सेलेक्ट करना है पाइल। समझ गए गाइस? तो पाइल नंबर वन में है A F D M V O C L G Q T R और वाई। ये है हमारा pile number one, A F D M V O C L G Q T R और वाई। तो देख लीजिए कि आपके पार्टनर का नाम का पहला अक्षर पाइल नंबर वन में है, तो इसे सेलेक्ट कर लीजिए। पाइल नंबर टू की तरफ बढ़ते हैं, इसमें है B K H P S X E I J N U W और Z. I repeat, B K H P S X E I J N U W और जेड। ये है हमारा पाइल नंबर टू। तो गाइस देर किस बात की, कर लीजिए मैनिफेस्टेशन, कर लीजिए मेडिटेशन, आप हो जाइए पॉजिटिव एनर्जी में, सच्ची भावनाओं में रहिए गाइस, दिखावा मत कीजिए, फेक एनर्जी में मत रहिए और जो है भ्रम भी अपने अंदर मत पालिए, ठीक है। जैसा है वैसा है, जो सिचुएशन है उसे अडॉप्ट करना, उसे एक्सेप्ट करना सीखिए गाइस, ठीक है। फ्यूचर किसी को नहीं मालूम होता है, आने वाले दिन में फटाफट कैसे जो है ज़िंदगी बदल जाती है, एनर्जीज बदल बदल जाती है, साइकिल चेंज होता है, है ना, एक शिफ्ट से दूसरे शिफ्ट पर हम चले जाते हैं, तो ये सारी चीज़ें जो है अकल्पनीय होती है, you know, अचानक कोई भी घटना घट सकती है। हम इस किसी भी चीज़ को हम परमानेंट नहीं ले सकते, यानी कि अभी जो आपके बीच में ब्रेकअप चल रहा है, आप दोनों के बीच में लंबे वक्त से है ना, आप दोनों के बीच में दरारें चल रही है, तो ये सारी चीज़ें जो है हमेशा परमानेंट नहीं रहती है, चेंजेस होते रहते हैं एनर्जीज में भी, है ना। इसीलिए हम जो है अपडेटेड रीडिंग्स करते रहते हैं कि क्या पता किसका भाग्य बदला है, क्या पता किसकी ज़िंदगी में दूसरा शिफ्ट आने वाला है, कर्मा बदलने वाला है। तो अपडेटेड रीडिंग करने का वजह ही यही होता है, साइकिल चेंज होती रहती है इंसानों की, है ना। तो आई होप गाइस आपने अपना पाइल सेलेक्ट कर लिया है। Let's start your reading with pile number one.
तो पाइल नंबर वन ये है गाइज हमारा A F D M V O C L G Q T R और वाई। सबसे पहले आपके पार्टनर के लिए हम ऑरेकल कार्ड से यूनिवर्स की तरफ से एनर्जीज देखेंगे। तीन कार्ड्स मैं यहाँ से निकालने वाली हूँ। देखते हैं कि यूनिवर्स को क्या बताना है हमें आपके पर्सन के बारे में या आप दोनों के रिलेशनशिप के बारे में, है ना। यूनिवर्स क्या जानती है, आपके पर्सन क्या बताएंगे, ये तो हम tarot से निकालेंगे ही, साथ में मैसेजेस भी इनकी तरफ से निकालने वाली हूँ मैं। तो रीडिंग को आप पूरा देखिए लास्ट तक। तीन कार्ड्स यहाँ से निकाल रही हूँ मैं, बिल्कुल रैंडमली ले रही हूँ गाइस, ऐसे यहाँ से। तीन चाहिए था, दो तो यहीं से निकल कर <laughs> निकल कर आ गया है। फाइटिंग वाली एनर्जी है और नंबर थ्री है एक्सपीरियंसिंग, अनुभव वाली एनर्जी है। एक और निकालते हैं, माइंड। चलिए तीन कार्ड्स मैंने यहाँ से निकाल लिए हैं। नंबर थ्री इंपॉर्टेंट है गाइस, ठीक है। नंबर थ्री निकल कर आया है और यहाँ पर बॉटम में जो है रिपनेस वाली एनर्जी निकल कर आई है गाइस, ठीक है। तो चलिए tarot से भी एनर्जीज निकालेंगे, उसके बाद आपको बताऊंगी कि क्या कहना चाहते हैं वो, आपको क्या बताना चाहते हैं। एक्सपीरियंसिंग की जो एनर्जी यहाँ पर निकल कर आई है गाइस, वो कुछ अनुभव को दिखा रहा है। तो अनुभव की इस एनर्जी को देखते ही जहन में एक एक आता है वर्ड आता है, वो है कर्मा। समझ रहे हो, जब भी अनुभव वाली एनर्जी आती है ना, तो ये कर्मा की एनर्जी होती है। कर्मा के वजह से ही जो है घटनाएं घट रही है, चेंजेस हो रहे हैं। डेथ, देखिए जैसे ही मैंने आपसे कहा था कर्मा है कि नहीं गाइस, जैसे ही मैंने कहा था कि एक्सपीरियंसिंग को देखकर कर्मा का याद आता है, एक वर्ड आता है जहन में कि कुछ ना कुछ तो यहाँ पर अनुभव करवाने के लिए, एक्सपीरियंस करवाने के लिए, या फिर कर्मा काम कर रहा है, चीज़ें जो है ख़त्म हुई है, बदली है, है ना, एक शिफ्ट आया है आप दोनों के रिलेशनशिप में। तो जैसे ही मैंने ये कहा था और डेथ का जो है वंडरफुल कार्ड हमको मिल चुका है, वंडरफुल एनर्जी हमें मिल चुकी है। तो ये आप जानते ही हो कि ये आपके पर्सन की एनर्जी बिल्कुल नहीं है, ये आपका या आपके पर्सन का कर्मा है। तो ऊपर वाले ने बता दिया, साफ हो गई, क्लियर हो गई एनर्जीज, है ना। जो यूनिवर्स को लग रहा था वही tarot से भी निकल कर आया है। देखिए ten of swords, oh my god, six of wands, beautiful energy, two of swords, <clears throat> five cards, five of pentacles. Bottom में आपकी एनर्जी आई है क्वीन ऑफ कप्स। चलो, अनुभव तो हो रहा है आपके पर्सन को, अच्छे से जो है अनुभव करवाया जा रहा है, इसमें कोई दो मत नहीं है बिल्कुल भी। चलिए इस डेक से भी हम वैसे ही पांच कार्ड्स निकाल रहे हैं और उसके बाद आपको बताएंगे कि आपके पर्सन आपसे क्या कहना चाहते हैं, आपको क्या बताना चाहते हैं और साथ ही साथ ऊपर वाले की मर्जी क्या है। सबक तो आपको भी मिला है, सबक आपके पार्टनर को भी मिल रहा है, यही है कर्मा आप दोनों का। Ace of wands, sorry ace of swords है, सिक्स ऑफ पेंटिकल्स। क्या कहना चाहते हैं आपके पर्सन आपको, क्या बताना चाहते हैं, इनकी ख्वाहिशें क्या है। देखिए गाइज, ये इंसान हैवी पेन में है। ये पहले ही मैं आपको बता दूं, टेन ऑफ सोर्ड्स और नाइन ऑफ सोर्ड्स दोनों ही एयर साइन की जो एनर्जी है, है ना, बहुत दर्द वाली एनर्जी यहाँ पर नजर आई है। तकलीफ में बहुत है ये इंसान, अनुभव इनको हो रहा है। देखिए आपकी एनर्जी फिर से आई है एम्प्रेस की, जो भाग्य से जुड़ाव को दिखाता है। डेथ आया है और एम्प्रेस आया है, दोनों ही एनर्जीज बता रही है कि आप दोनों का जो है ज़िंदगी का जो एक सफ़र है वो बिल्कुल साथ है गाइस, साथ है। फिर से वही एनर्जी क्वीन ऑफ कप्स। आप रीडिंग में क्या दूँ गाइस, आप ही आप हो। बॉटम में सेवन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी आई है, तो अनुभव किस लिए हो रहा है, दर्द किस लिए हो रहा है, देख लीजिए, तकलीफें किस लिए हो रही है। समझ में आया कुछ गाइस? देखो तो चलिए गाइस, साइन और एलिमेंट की तरफ बढ़ते हैं। तो मेजर अरकाना का आज स्कॉर्पियो यहाँ पर नजर आता है। मेजर अरकाना का स्कॉर्पियो आज इंपॉर्टेंट एनर्जी है। इसके अलावा एयर साइन है जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला और कुंभ राशि। फायर साइन है लियो, सेजिटेरियस, एरीज, सिंह, धनु, मेष राशि। अर्थ साइन है टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, वृषभ, कन्या, मकर राशि। और वाटर साइन भी है कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, कर्क, वृश्चिक और मीन राशि। तो सभी के सभी साइन और एलिमेंट मौजूद है। तो क्या कहना है इस इंसान को आपसे, इनका, इनके द्वारा जो बातें बतानी है वो तो बतानी ही है गाइस, है ना। पर सबसे पहले ईश्वर आपसे कुछ कहना चाहते हैं। उन्होंने आपके लिए यहाँ पर कुछ आपको इंस्ट्रक्शंस यहाँ पर देने के लिए मुझे कहा है, जो मैं आपको बता दूँ। तो जैसे कि शुरुआत में ही एक्सपीरियंसिंग और डेथ का कार्ड आ गया। सबसे पहले ये समझना ज़रूरी है कि जो हुआ वो अच्छे के लिए हुआ, जो हो रहा है वो अच्छे के लिए हो रहा है, जो आगे होगा वो भी बहुत अच्छे के लिए होगा। कहने का मतलब है कि कर्मा यहाँ पर काम कर रहा है। आप दोनों जो है कार्मिक रिलेशनशिप में हो, आप और आपके पर्सन पास्ट लाइफ कनेक्शन से जुड़े हुए हो। आप दोनों का जो रिलेशनशिप है वो you know कि आज मिले और आज ही रिलेशनशिप बन गया और आज ही ख़त्म हो गया, ऐसा रिश्ता आप दोनों का है ही नहीं। आप दोनों को जुड़कर, आप दोनों को मिलकर इस कर्मा को भुगतना है, कर्मा को क्लियर करना है, आप दोनों को जो है कर्मा की सफाई करनी है। और मेन इंपॉर्टेंट एनर्जी यहाँ पर आपकी है, क्योंकि आपको आपके पर्सन ने आपका जो है कर्मा का फल दिया है और कैसा फल दिया है, बहुत ही बुरा फल दिया है। आपको एक बात मैं बताऊं, पाइल नंबर वन, जब इंसान हमारे साथ धोखा करता है, क्योंकि धोखे की एनर्जी देखे टेन ऑफ सोर्ड्स भी है, सेवन ऑफ सोर्ड्स भी है। आपको लग रहा है कि आपके पार्टनर ने ना बहुत बुरा आपके साथ धोखाधड़ी किया है, रिलेशनशिप में जो सेपरेशन की वजह बनी है वो डेफिनेटली धोखा ही है, चीटिंग ही है, बेवफाई ही है, है ना। आपको समझना है कि जब कर्मा काम कर रहा होता है तो उस इंसान को पता नहीं होता है गाइज कि मैं क्या गलत कर रहा हूँ, मुझ मैं जो है बहुत बेरहम हो गया हूँ, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए, मैं, मैं हद से ज़्यादा ही किसी को तकलीफ़ दे रहा हूँ या दे रही हूँ, हद से ज़्यादा ही मैं किसी को आंसू दे रहा हूँ, तो उन्हें पता नहीं होता है गाइज। इसी वजह से लोग ना दर्द देते चले जाते हैं और उनको एहसास नहीं होता है, क्योंकि आपको कर्मा मिल रहा है और इनको जो है एक मोहरा बनाया गया है, इनको एक पुल बनाया गया है, आपके पोर्शन को एक वजह बनाई गई है, तो इनको दोष देना, आपके पोर्शन को जो है गलत ठहराना भी जो है, जब ऐसे कार्ड्स आ जाते हैं रीडिंग में, है ना, तो ऐसे इंसान को हम you know मुजरिम हम करार नहीं दे सकते गाइज। इनको हम बेवजह जो है इन पर हम इल्ज़ाम नहीं लगा सकते कि फलाने ने हमारे साथ गलत कर दिया, इस इंसान ने हमारे हमारी ज़िंदगी जो है बिल्कुल नरक बना दी, हमें तबाह कर दिया। तो आपको समझना है कि आपका कर्मा यहाँ पर काम कर रहा है, जिसकी वजह से ये सारी घटनाएं हुई है। और उसी हिसाब से जब आपका कर्मा क्लियर हो जाएगा, आपको जो है आपकी ज़िंदगी का सुकून, आपकी ज़िंदगी की जो सारी शांति है वो आप वापस आपको लौटा दी जाएगी। और गिन गिन के एक एक दिन के हिसाब से ही जो है ना आपको वो हैप्पीनेस आपको जो है लौटा दिया जाएगा। ब्लेसिंग इनकी ये होने वाली है। तो समझ लो कि यहाँ पर जो है जो भी घटनाएं घटी है वो कर्मा की वजह से हुई है और आप अपने पर्सन पर इल्ज़ाम लगाना बंद कर दो कि ये इंसान बहुत ही गलत है, मैंने एक, एक गलत इंसान को चूज़ कर लिया, एक गलत इंसान को इंसान के साथ रिश्ता बना लिया, प्यार इनको दे दिया। तो प्लीज़ ये ब्लेम गेम जो होता है ना कि दूसरों पर आरोप लगाना है, दूसरों को मुजरिम बनाना है, दूसरों को दोषी बनाना है, ये आपको जो है बंद करना है। समझ गए गाइस? उनको भी नहीं पता कि उनसे क्या गलती हुई है। पर अच्छी बात यहाँ पर ये है गाइस कि कर्मा जो है, कर्मा का जो काम था वो यहाँ पर ऑलमोस्ट ख़त्म होता हुआ नजर आया है मुझे, है ना। और आपके पर्सन देखिए उन सारी चीज़ों का अनुभव कर रहे हैं। तो सबसे पहले जो बात वो आपसे कहना चाहते हैं वो ये है कि आपका, आपके साथ जो भी इन्होंने किया है, है ना, आपको आपका आ, हिसाब किताब बराबर करने के बाद, है ना, इस इंसान का हिसाब किताब यहाँ पर चल रहा है। तो सबसे पहले एनर्जी ही आपके पर्सन की तरफ से ये निकल कर आई है, वो आपसे ये कहना चाहते हैं कि मुझे माफ़ कर दो। देखिए टेन ऑफ सोर्ड्स वाली जो एनर्जी आई है, देखिए मेरे मुंह से जो है मेल वाली एनर्जी निकलती है कि माफ़ कर दो, you know कि मैं लेडी हूँ, मैं एक लड़की हूँ, तो इसी वजह से मेरे मुंह से मैस्कुलिन वाली एनर्जी निकलती है। पर आपको जेंडर यहाँ पर देखना नहीं है। अगर आप फीमेल हो तो मेल की एनर्जी है, मेल हो तो फीमेल की एनर्जी है, ठीक है। तो आपके पर्सन सबसे पहले आपसे माफ़ी ही मांगना चाहते हैं गाइज। सबसे पहले शर्मिंदगी वाली एनर्जी यहाँ पर है, you know कि इनकी गर्दन झुकी हुई है, इनका जो एक अस्तित्व है ना वो अस्तित्व ही इनको लगता है कि मिट गया है, ख़त्म हो गया है, मेरा कुछ अस्तित्व नहीं है, मेरे ज़िंदगी जीने का कोई अर्थ नहीं है, मैंने जो भी किया है, है ना, उसकी सज़ा मुझे मिल रही है या मिल चुकी है इस इंसान को। तो पहले ही जो है एनर्जी में ये आपसे ये कहना चाहते हैं कि जो भी धोखा मुझसे हुआ है ना, चाहे वो गलतियाँ मेरी तरफ से थी, है ना, चाहे मैं मेरी मजबूरियों की वजह से वजह से थी, है ना, मैं तुम्हारे तुम्हारा गुनहगार हूँ, मैं तुम्हारा मुजरिम हूँ, मुजरिम हूँ और जो है मैं अब इतना ज़्यादा अपने अस्तित्व में नहीं हूँ, अपने वजूद में नहीं हूँ कि मैं आकर जो है तुमसे ये सारी बातें शेयर कर सकूँ या बता सकूँ कि मैं मुझसे कितना बड़ा पाप हुआ है। और उस पाप का पछतावा ऐसा है ना गाइस कि ये इंसान देखिए उठकर खड़े भी नहीं हो पा रहे। और मुझे ऐसे रीडिंग करते हुए दर्द होता है क्योंकि इसमें ना ही आपकी गलती है ना ही आपके पार्टनर की गलती है। जो भी हुआ है वो जो है सज़ा के तौर पर हुआ है, है ना। आपको सज़ा देने के लिए इस, इस इंसान का इस्तेमाल हुआ और अब जो है आपके साथ गुनाह करने के बाद इस इंसान को भी कर्मा मिल रहा है, तो इनका भी कोई कर्मा है गाइस, समझ रहे हो ना। तो दोनों ही आप लोग मुजरिम नहीं हो। ये सारा जो है कहते हैं ना कि हम <clears throat> गलत समय है, मेरा गलत वक्त चल रहा है, ये गलत वक्त आपका चल रहा है, पर आपको ध्यान देना है कि अब जो है ईश्वर का वक्त आ रहा है, यानी कि डिवाइन टाइमिंग यहाँ पर आता हुआ नजर आया है डेथ के इस एनर्जी से। तो this person is totally hopeless. मुझे अभी यहाँ पर नजर आ रहा है कि रिलेशनशिप को लेकर आप दोनों के प्यार को लेकर, आप दोनों का जो भरोसा टूटा है उसको लेकर ये इंसान बहुत ज़्यादा नाउम्मीद मुझे नज़र आते हैं। इनको कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि रिलेशनशिप ख़त्म होते साथ ही, है ना, यहाँ पर बेवफाई के होते साथ ही जो है रिश्ता इतना अंधकार हो गया है, इतना डार्क हो गया है, हम दोनों के बीच में इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो गई है कि ऑलमोस्ट अब ये रिलेशनशिप शायद अब जो है उठकर खड़ा नहीं हो पाएगा, हम दोनों का रिलेशनशिप शायद अब बन नहीं पाएगा। ये जो ये जो प्रॉमिसेस मैंने किए थे, मैंने उन वादों को मैंने तोड़ा है, तो अब जो है ये भरोसा बरकरार रखना शायद मुश्किल होगा। तो इनको भी कहीं ना कहीं लग रहा है कि माफ़ी नहीं मिल पाएगी। अगर ये आपसे माफ़ी भी मांगेंगे ना तो आप इनको माफ़ नहीं कर पाओगे। तो इस तरीके की एक बेचैनी यहाँ पर और सारी चीज़ें जो है ख़त्म होता हुआ ये अपनी आंखों से देख रहे हैं और इनको कोई कोई एक रास्ता ही नहीं समझ में आता कि कैसे आकर ये आपके सामने रिग्रेट करे, आपके सामने अपनी गलतियों को एक्सेप्ट करे, आपके सामने सर को झुकाए, माफ़ी मांगे, क्योंकि धोखा बहुत बुरी तरीके से यहाँ पर हुआ है। सिर्फ टेन ऑफ सोर्ड्स धोखे को नहीं दिखाता, ये तो सरासर एक ऐसे नाइंसाफ़ी को दिखाता है जो आपके पीठ पीछे हुई है। पीठ पीछे होने का मतलब क्या होता है कि या तो इस इंसान ने ऐसा कुछ बड़ा गुनाह कर दिया है ना जिसकी खबर आपको नहीं थी, जो हो सकता है कि बहुत लेट आपको पता चला कि ये इंसान चीटर निकला, इस इंसान ने आपको धोखा दिया, आपके पीठ पीछे कुछ करता गया, आपके पीठ पीठ पीछे कुछ ये इंसान झूठ बोलता गया या कुछ कारनामे ऐसे करता गया और आपको जो है इन सारी चीज़ों की, इन बेवफाइयों की खबर नहीं थी और अचानक से ये जो है आपके सामने आया है। ठीक है, तो बैक स्टेपिंग वाली एनर्जी होती है, पीछे से वार करने वाली एनर्जी होती है ये। और यहाँ पर जो सेवन ऑफ सोर्ड्स आया है ये तो टोटली सामने से करने वाली एनर्जी होती है, you know कि आपने कई बार इनके झूठ को पकड़ा है, आपने कई बार इनके झूठ को पकड़कर इनसे सवाल किए हैं और ये इंसान हमेशा you know टालता गया, बहाने लगाता गया, आपसे जो है वक्त बेवक्त ये इंसान जो है आपसे झूठ बोलता गया, आपको जो है हमेशा you know अंधेरे में रखा, आपको हमेशा बहलाता रहा, फुसलाता रहा कि मैं ऐसा इंसान नहीं हूँ, मैंने ऐसा नहीं किया है, यानी कि अपनी गलतियों पर हमेशा पर्दा डाल डाल कर you know ये इंसान आपसे आपके प्यार में ही रहा, आपको you know आपको एक भ्रम में रखा इस इंसान ने और अंदर ही अंदर जो है इतना ज़्यादा पॉइजन डालता चला गया, जहर घोलता चला गया और you know सामने आपकी आंखों के सामने कुछ लोगों के लिए पीठ पीछे धोखा हुआ है तो कुछ लोगों के जो है आंखों के सामने ही धोखा हुआ है और आप इन इनके इस धोखे को जो है सच्चा प्यार समझकर हर बार इनको वक्त देते गए, माफ़ करते गए, इनकी झूठों पर जो है पर्दा डालते गए कि आज जो है ये इंसान बहका हुआ है, ये कल सुधर जाएगा, ये इंसान मुझे प्यार करना स्टार्ट करेगा, इस इंसान को अपनी गलतियों का रियलाइजेशन होना शुरू हो जाएगा। तो आपने इनको बहुत सारे मौके तो दिए ही हैं और इसलिए दिए हैं क्योंकि आप इनसे सच्चा प्यार करते थे, पर कर्मा को यहाँ पर कुछ और मंजूर था। कर्मा को यहाँ पर आप दोनों को ही सबक सिखाना, ये जो अनुभव वाली एनर्जी निकल कर आई है ये सिर्फ आपके पार्टनर को सबक सिखाने वाली एनर्जी नहीं है, आप गलत सोच रहे हो गाइज, ये दोनों ही पार्टनर के लिए ही अनुभव वाली एनर्जी निकल कर आई है कि दोनों को ही सबक सिखाना ज़रूरी था, दोनों को ही कर्मा देना ज़रूरी था, ताकि आप भविष्य में फिर से किसी की ज़िंदगी बर्बाद ना करो, आप भविष्य में फिर से ऐसी गलतियां ना करो, आपकी स्पिरिचुअल अवेकनिंग हो, आप जो है एक सही रास्ते पर चलो और सही डायरेक्शन पर चलो। तो ये अनुभव की एनर्जी दोनों के लिए ही निकल कर आई है। तो यहाँ पर आपके पोर्शन देखिए, धोखा और गलतियाँ करने के बाद आपसे माफ़ी मांगना चाहते हैं, पहली बात यहाँ पर ये निकल कर आई है। देखिए नाइन ऑफ सोर्ड्स ये आपको बता रहा है कि इनकी बेचैनी दिखा रहा है, है ना। यहाँ पर तो देखिए कहीं पर भी अगर आप देखोगे इस इंसान की, मतलब मैं नहीं देख पा रही हूँ कि ये इंसान मतलब वो हिम्मत कर हिम्मत जुटा पा रहा है आपके सामने आकर ये सारी चीज़ें बताने की हिम्मत इस इंसान में ना के बराबर है। पाइल नंबर वन बिल्कुल देखिए पछतावा इतनी बुरी तरीके से है ना कि ये इंसान सोते जागते ही ये इंसान जो है खुद को कोस रहा है, खुद को ब्लेम लगा रहा है, खुद की गलतियों पर जो है आंसू बहा रहा है। और अच्छी बात यहाँ पर यह है कि इनके आंसू पोंछने वाला कोई नहीं है गाइज, इनके इस दर्द को देखने वाला कोई नहीं है, इनको संभालने वाला कोई नहीं है। तो अंदर की एक घुटन मुझे महसूस होती है आपके पर्सन की एनर्जीज में। ये इंसान सो नहीं पाते हैं, देखिए सो नहीं पा रहे ठीक से, ये इंसान क्यों नहीं सो पा रहे? क्योंकि इनको भी अनुभव हो रहा है कि इन्होंने जो है बहुत बड़ा एक ऐसा ऐसा रिलेशनशिप तबाह कर दिया है जो रिलेशनशिप इनके भाग्य से जुड़ा हुआ था। सो स्लीपलेस नाइट्स वाली एनर्जी होती है, you know रातों को क्या सोचते हैं आपके पर्सन, रातों को यही सोचते हैं कि काश जो चीज़ें बिगड़ी है उसे बनाया जा सकता, काश जो घटनाएं घटी है जो नहीं होना था वो हो चुका है, काश इसे सुधारा जा सकता, काश जो है वक्त रहते ही you know relationship को टूटने से बचाया जा सकता, काश वक्त रहते ही झूठ को जो है कंट्रोल किया जाता है ना। तो ये सारी चीज़ें तो ऑलरेडी हो चुकी है। तो कहते हैं ना कि आप पछतावे क्या होवे जब चिड़िया चुग गई खेत, वही सारा जो यहाँ पर ये हो रहा है कि आप पछता तो रहे हैं पर जो है अब फसल है ही नहीं, अब वो रिलेशनशिप है ही नहीं, तो किसे जाकर काटेंगे और किसे जाकर बोएंगे। तो ऐसी स्थिति में आपके पर्सन की एनर्जीज नजर आई है। फाइव ऑफ पेंटिकल्स को देख लो, अब ये एनर्जी यही बता रही है कि ये आपसे कहना चाहते हैं कि देखो तुम्हारे बिना मैं कितना अकेला हूँ या अकेली हूँ, कितना खालीपन है मेरी ज़िंदगी में, उदासी के अलावा कुछ है ही नहीं मेरी ज़िंदगी में, मैं तन्हा हो गया हूँ। बिल्कुल you know ख़राब परिस्थिति आपके पर्सन की नज़र आती है दैट वो वो सभी जगह पर आपको महसूस कर रहे हैं, चारों तरफ आपको ही देख रहे हैं, चाहे वो you know चाहे वो काम कर रहे हैं, काम वर्क प्लेस पर क्यों ना हो, चाहे वो फैमिली के साथ क्यों ना बैठे हो, चाहे वो रात को सोने की कोशिश क्यों ना कर रहे हो, चाहे वो कोई भी नित्य क्रम you know कोई भी काम कार्य करते हुए हुए भी ये इंसान जो है आपके ख्यालों से दूर नहीं है, अपने आप को जो है अकेला ही महसूस कर रहे हैं आपके बगैर, है ना। तो ये एनर्जी फाइव ऑफ पेंटिकल्स हमेशा जो है किसी बहुत इम्पॉर्टेंट you know एक ऐसा इंसान जो हम हमारी ज़िंदगी का एक अहम हिस्सा था, उस उस इंसान को खो देने के बाद जो सुनसान रातें होती है, जो सुनसान दिन होते हैं, वो सुनसान सफ़र है, है ना, इनका इनका उस उस सुनसान अकेलेपन को दिखा रहा है जो ये आपसे कहना चाहते हैं दैट I am lost, मैं खो चुका हूँ तुम्हारे बिना या खो चुकी हूँ तुम्हारे बिना। मन नहीं लगने वाली एनर्जी है ना, कि खाने पीने का भी मन नहीं होता, सोने का मन नहीं होता, आलस्य होता है, लेजीनेस फील होता है, अकेले रहने का मन मन करता है, किसी से बातचीत करने की इच्छा नहीं होती, काम करने में मन नहीं लगता है, है ना। तो you know कहीं पर भी सफल नहीं हो पा रहे हैं बिकॉज वहाँ पर अंदर में ना एक एक गिल्ट है, एक पछतावा है, और उस पछतावे के अलावा इस इंसान की ज़िंदगी में आज कुछ है ही नहीं है, कुछ भी नहीं बचा है, आपको इन्होंने टोटली खो दिया है, ऐसा ऐसा ये इंसान महसूस कर रहे हैं। अब देखिए एम्प्रेस की एनर्जी और क्वीन ऑफ कप्स की तो दो दो एनर्जी निकल कर आई है। एम्प्रेस ये बता रहा है, ये एम्प्रेस की एनर्जी भी जो है ये आज की एनर्जी में बिल्कुल ऊपर वाले का ही फरमान है जो मैं आपको बता रही हूँ। ये आपके पोर्शन समझे ना समझे, इनको रिग्रेट तो हो रहा है कि इन्होंने क्या खोया है। इन्होंने बहुत ही बहुमूल्य, एक अमूल्य जो है रिलेशनशिप को साथ साथ एक ऐसे इंसान को भी खोया है जो जो इनके इनके साथ था, जो इनके सपोर्ट में था, जो इनको संभालता था, जो इनको केयर करता था। आपके पर्सन की एनर्जीज में तो ये है, पर आज की जो एम्प्रेस की एनर्जी आई है वो डेथ के साथ जो है रिलेट होकर आई है, जुड़ कर आई है। क्यों जुड़ कर आई है? क्योंकि डेथ ने बताया है कि कर्मा में तुम दोनों जुड़े हुए हो, कर्मा में तुम दोनों का भाग्य जुड़ा हुआ है। शिफ्ट यहाँ पर जो है <clears throat> होना था, ख़त्म चीज़ें होनी थी, हो चुकी है, पर फिर भी अभी भी देखो, अभी भी तुम दोनों खोने के बाद भी, you know ख़त्म होने के बाद भी, रिश्ता ख़त्म होने के बाद भी अभी भी जो है तुम दोनों एक साथ ही जुड़े हुए हो। दिस मीन्स कि आप दोनों का सफ़र ख़त्म नहीं हुआ है, आप दोनों की जर्नी ख़त्म नहीं हुई, अभी भी आप दोनों एक साथ कनेक्टेड हो। डिस्कनेक्ट यहाँ पर जो हुआ है रिलेशनशिप, वो वो कर्मा के वजह से, कर्मा का एक शिफ्ट होना था उसके वजह से हुआ है, पर still that you both are connected with each other. आप दोनों के बीच में सेपरेशन क्यों ना हो गाइज, आप दोनों के बीच में प्रॉब्लम्स क्यों ना हो, पर कर्मा जुड़ा होने की ही एनर्जी यहाँ पर आज निकल कर आई है, समझ रहे हो ना। तो ये बहुत ब्यूटीफुल मैसेज आपको जो है ऊपर वाले ने भेजा है और इसे आपको समझने की ज़रूरत है, है ना, कि धोखा मिला है मैं जानती हूँ, गद्दारी हुई है ये भी मैं जानती हूँ, बेवफाई हुई है ये भी मैं जानती हूँ, पर इसके अलावा भी आपको जो है इस इंसान को एक्सेप्ट करना होगा। पाइल नंबर वन, आपको इस इंसान को माफ़ करना होगा, क्योंकि जब तक आप इस इंसान को माफ़ नहीं करोगे ये इंसान हमेशा अपने आप को देखे, अपने आप अंदर ही जो है ये इंसान सड़ता रहेगा, ये इंसान अंदर ही अंदर खो जाएगा गाइस, ये इंसान गायब हो जाएगा अपने अंदर ही, क्योंकि जब तक आप इनको माफ़ नहीं कर पाओगे इस इंसान की हीलिंग नहीं होगी, ये इंसान पछतावे में ही रहेगा। और कर्मा का सबसे इम्पॉर्टेंट काम ये होता है कि माफ़ी देना।
देखिए, आपने भी अपना कर्मा खत्म करने के बाद ईश्वर भी आपको माफ़ी दे रहा है, है ना। वो भी आपका, आपका जो है इस इंसान के साथ फिर से रियूनियन करवा रहे हैं, क्योंकि भाग्य जुड़ा हुआ है, है ना। तो जैसे ईश्वर आपको माफ़ कर रहे हैं वैसे ही आपको भी इस इंसान को माफ़ करना है, ताकि ये जल्द से जल्द अपने उस, you know, अपने इस गिल्ट से बाहर निकलकर आपके सामने आकर ये सारी बातें जो अभी ये यहाँ पर कह रहे हैं आपको आकर कह सके, डायरेक्ट फेस टू फेस आपका, आपका सामना कर सके, जो अभी मैं नहीं देख पा रही कि ये सामना करने की स्थिति में है। अभी तो ये बिल्कुल आपके सामने प्रेजेंट भी नहीं हो पा रहे। इनको इतना अंदर तक जो है, इतना अंदर तक ये इंसान हर्ट हुआ है, अपने ही गलतियों की वजह से हर्ट हुआ है, समझ रहे हो ना। तो आपको इन्हें माफ़ करने की यहाँ पर बहुत ज़्यादा जो है मैं देख पा रही हूँ कि गाइडेंस ही आपके लिए है कि you have to forget the past, आपको पास्ट में हुई चीज़ों को भूलना है, and you have to forgive your person, और आपको अपने पर्सन को फॉरगिव करना है, यानी कि माफ़ करना है, तभी जाकर पूरा कर्मा यहाँ पर जो है साफ होगा, क्लियर होगी, समझ रहे हो। अब आने वाले दिनों को लेकर जो है बहुत सारी चीज़ें निकल कर आई है, उसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगी। चलिए दूसरी एनर्जीज और बात कर लेते हैं। क्वीन ऑफ कप्स की दो दो एनर्जी बॉटम में भी निकल कर आई है और यहाँ पर जो है नीचे डेक, यहाँ पर नीचे सरफेस में भी निकल कर आई है। अब ये दोनों एनर्जीज ही बता रही है कि इस इंसान को देखिए, है ना, प्यार का, क्या आपको लगता है कि इनको प्यार का एहसास नहीं है जो आपसे मिला है? जी हाँ, बहुत ज़्यादा। ये इंसान जो है बिल्कुल, मैंने कह दिया ना कि ये इंसान एक ऐसा लम्हा नहीं है कि ये इंसान जो है आपके प्यार, प्यार के लिए तड़प नहीं रहा या आपके प्यार को मिस नहीं कर रहा। इनको भली बात ही पता है कि मैंने, है ना, मैंने क्या खो दिया है। मैंने एक इंसान, ऐसे इंसान को you know मैंने दर्द दे दिया जिसने हमेशा मेरे धोखे के बदले मुझे सिर्फ और सिर्फ प्यार दिया है। मेरी बेवफाई के वजह बदले में हमेशा मेरी गलतियों पर पर्दा डाला है। मैंने कई बार इनसे झूठ बोले हैं, पर इन्होंने हमेशा you know इस प्यार के खातिर, इस रिश्ते को बचाने के लिए हमेशा सिर्फ मुझे प्यार ही प्यार दिया है। तो इस तरीके से जो है क्वीन ऑफ कप्स, यानी कि एक ऐसा इंसान जिसके अंदर you know सिर्फ प्यार है, नफरत नहीं है इनके लिए, और ऐसे इंसान को नफरत ही जो है इन्होंने हमेशा जो है दिया है वापस, you know fire back इन्होंने नफरत के साथ ही जो है आपकी ज़िंदगी भरी है, है ना। तो अभी देखिए इनको ये सारा चीज़ें जो है अनुभव हो रहा है, एक्सपीरियंस यहाँ पर किया जा रहा है, करवा रहा है ईश्वर इनके मन में। दैट क्या खो दिया, क्वीन ऑफ कप्स खो दिया, प्यार खो दिया मैंने, प्यार करने वाला इंसान खो दिया मैंने। और ऐसे इंसान को अब वापस जो है देखिए पाना शायद मुश्किल है। इसी चीज़ का तो रिग्रेट ये कर रहे हैं कि आपको खो देने के बाद अब क्या ये ये प्यार मुझे दोबारा वापस मिल पाएगा जब मुझे इस इंसान की ज़रूरत है। अब इनको आपकी ज़रूरत है, पर ये इंसान जो है अपने आप पर ट्रस्ट नहीं कर पा रहे। कॉन्फिडेंस तो बिल्कुल गया गाइस, इस इंसान में कॉन्फिडेंस नाम की चीज़ है ही नहीं। इस प्यार को वापस पाने का कॉन्फिडेंस, समझ रहे हो। अपने आप को बहुत बड़ा ये इंसान ना इतना लूज़र के जैसा मान रहा है दैट मैं इस प्यार को पाने के लायक ही नहीं हूँ, नालायक हूँ मैं। इस तरीके का फीलिंग जो है इस इंसान के मन में बहुत डीप चेंजेस यहाँ पर हुए हैं, बहुत ब्यूटीफुल ट्रांसफॉर्मेशन इस इंसान के एनर्जीज में हो रही है, पछतावे वाली एनर्जी।
माइंड का यहाँ पर कार्ड आया है। अब माइंड के बारे में मैं आपसे क्या कहूँ, देखिए माइंड यहाँ पर बता रहा है क्या क्या कह, कहना क्या है। देखिए यहाँ पर नाइन ऑफ सोर्ड्स ही दिखा रहा है कि किस कदर जो है अपने चेहरे को जो है ढककर अपने चेहरे से जो है अपने आंखों से आंखें नहीं मिला रहा है, ये इंसान मिला नहीं पा रहा। आपसे आकर क्या आंखें मिलाएगा, आपसे आकर क्या आपके सवालों के जवाब देगा, आपको आकर क्या कहेगा कि मैं तुम्हारे पैरों पर गिरकर तुमसे माफ़ी मांगना चाहता हूँ। क्या कैसे कहेगा ये गाइज? ना दिमाग ठिकाने पर है, ना दिल में सुकून है, ना ज़िंदगी में कुछ करने की चाहत है। बिल्कुल देखिए, बिल्कुल totally this person is totally gone. ये बिल्कुल देखिए यहाँ पर ये मैं इस एनर्जी को देखकर इतना तो कह सकती हूँ कि इस इंसान को मेंटल प्रॉब्लम्स, मेंटल इश्यूज यहाँ पर बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, जिसे हम इंग्लिश में या फिर मेडिकल टर्म में हम डिप्रेशन का नाम दे सकते हैं, एंग्जाइटी का नाम दे सकते हैं। तो मेंटल हेल्थ, इस इंसान को मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा हो रही है, इनका इनका मेंटल हेल्थ ठीक नहीं है गाइज, क्योंकि प्रेशर बहुत ज़्यादा है, आपको खोने का प्रेशर यहाँ पर बहुत ज़्यादा है, गलतियों का एहसास हो रहा है और मेंटल हेल्थ भी इस इंसान की ख़राब हो रही है। देखिए कहीं पर भी देखिए ढक चुका है ये इंसान, पूरी पूरी तरीके से माइंड इनका काम नहीं कर रहा है गाइज। फाइटिंग वाली जो एनर्जी आई है, ये फाइटिंग यहाँ पर जो आज एनर्जी निकल कर आई है ना, ये फाइटिंग इनकी खुद के साथ चल रही है। ये लड़ाई जो नज़र आई है, मैं देख पा रही हूँ कि यहाँ पर लड़ाई क्या किस चीज़ को लेकर है। यहाँ पर लड़ाई अपने अंदर ही चल रहा है, ये इंसान अपने आप को माफ़ नहीं कर पा रहा है ना, अंदर ही अंदर जो है लड़ रहा है, अपने डेविल से लड़ रहा है, अपने किए गए गुनाहों से लड़ रहा है, पछतावा कर रहा है। तो ये फाइटिंग अंदर की, कहीं और यहाँ पर फाइटिंग मैं नहीं देख पा रही हूँ। सेल्फ फाइट यहाँ पर चल रहा है। ये दिमाग, दिल, अपनी परिस्थिति, अपना अपना ज़िंदगी का सुकून खो चुका है, है ना। तो ये लड़ रहा है गाइस, डेविल से लड़ रहा है आपका ये पर्सन, समझ रहे हो। ये लड़ाई आपके साथ नहीं है, आपके साथ क्या लड़ेगा, आपके साथ तो लड़कर ये इंसान आपको खो चुका है ऑलरेडी। सो बहुत बुरा जो है अनुभव इस इंसान का यहाँ पर हो रहा है। अच्छा कर्मा मिल रहा है, अच्छी ट्रांसफॉर्मेशन भी हो रही है आपके पर्सन की ज़िंदगी में। देखिए आने वाले दिनों में क्या-क्या होने वाला है, चलिए इसके बारे में बात करते हैं। देखिए गाइज, <clears throat> सिक्स ऑफ वैंड्स यहाँ पर आया है जो टोटली सक्सेस को दिखा रहा है। साथ ही साथ ये मैरिज का कार्ड होता है, साथ ही साथ ये क्या होता है, ऊपर वाले की दुआएं इस रिश्ते में है। इस यहाँ पर ये इसका मतलब ये होता है you know कि ऊपर वाले की दुआएं इस रिलेशनशिप में डेफिनेटली है। और जैसे कि नजर आता है कि आप दोनों का देखे डेथ बता रहा है कि चीज़ें खोने के बाद, चीज़ें गुम हो जाने के बाद, रिश्ता एंड हो जाने के बाद यहाँ पर न्यू बिगनिंग है, नया शिफ्ट है, है ना। डिवाइन यहाँ पर टाइमिंग आने वाला है आपका, आपके पर्सन का टाइम गया। हम कहते हैं ना कि मेरा वक्त खराब चल रहा है, आपका वक्त खराब होने का वक्त गया। अब जो है डिवाइन टाइमिंग यानी कि ऊपर वाले का जो है समय यहाँ पर आ रहा है, जो फिर से जो है चीज़ें रिबर्थ होगी, चीज़ें फिर से नई शुरुआत यहाँ पर होने वाली है। क्योंकि यहाँ पर देखिए कर्मा के साथ साथ भाग्य जुड़ा हुआ है और आने वाले दिनों में ये कर्मा आपके पर्सन को वापस लेकर आ रही है आपकी तरफ।
आपकी तरफ जो है आप दोनों को जो है फिर से मिलवाया जा रहा है, क्योंकि एस ऑफ सोर्ड्स भी यहाँ पर है। एस ऑफ सोर्ड्स देखिए यहाँ पर गति दिखाता है, स्पीड दिखा रहा है, सक्सेस को दिखा रहा है, you know कि जीत हासिल करने को दिखा रहा है, जीत के बाद जो है वापस घर वापसी को दिखा रहा है, है ना। तो ये सारी एनर्जी यानी कि न्यू बिगनिंग आप दोनों के रिलेशनशिप में डेफिनेटली है, यहाँ पर होगी, होकर ही रहेगी। अगर यहाँ पर जो निकली हुई घटनाएं अगर सच है, अगर आपके साथ धोखा ही आज की जो है इंपॉर्टेंट मेन एनर्जी है, तो अगर धोखे के बाद ही आप दोनों के बीच में अलगाव हुआ है तो आपको समझना है कि ये जो डेथ आया है वो भी आपका फ्यूचर है, जो इसे भी होकर ही रहना है, इसे बदला नहीं जा सकता, ये लिखी हुई चीज़ है। आप दोनों की जो डायरी है, आप दोनों का जो किस्मत का डायरी है, उसमें आप दोनों का रियूनियन ऑलरेडी फिक्स हो चुका है, ठीक है। और फिक्स होने के बाद न्यू बिगनिंग तो है ही, साथ में जो है देखिए सिक्स ऑफ पेंटिकल्स भी आया है, जो बता रहा है कि जब बराबरी चीज़ें नहीं होती है, कर्मा काम करता है, है ना, भाग्य को जो है काम करना पड़ता है, साइकिल को होना पड़ता है, तब बराबरी जब रिलेशनशिप में नहीं हुई है तो अब जाकर बराबर होगा। इनको भी कर्मा मिल रहा है, आपको भी मिल रहा है, उसके बाद में इक्वल बैलेंसिंग वाली रिलेशनशिप आप दोनों को ऑफर होगी और आपके पर्सन आपको देंगे, उनको देना होगा, देंगे नहीं, उनको देना होगा बाय एनी वे, किसी भी रास्ते में क्यों ना इनको जाना पड़े, आपके कदमों में क्यों ना इनको झुककर माफ़ी मांगना पड़े, आ, किसी भी सिचुएशन को पार करके, किसी भी तकलीफ का सामना करके भी इस इंसान को आपको आकर आपको वो सारी चीज़ें लौटानी होगी जो इस इंसान ने आपसे छीना है। समझ रहे हो? They have to give you back each and every every हर चीज़ का हिसाब किताब इस इंसान को वापस आकर बराबर यहाँ पर करना ही होगा। तो इक्वल गिव एंड टेक होगी। और साथ में देखिए मैरिज भी यहाँ पर आप दोनों की नज़र आई है, मैरिज या फिर रिलेशनशिप सक्सेस होता हुआ नजर आया है, ठीक है। तो मैरिज तक का कमिटमेंट इस इंसान को आपको देना होगा, क्योंकि कर्मा में ही शादी फिक्स्ड है आप दोनों की। पाइल नंबर वन। रिपनेस की एनर्जी यहाँ पर क्या करे, रिपनेस मतलब ये फिर से वही बता रहा है कि अनुभव वाली एनर्जी होती है ये रिपनेस, यानी कि अब जो है परिपक्वता की एनर्जी होती है। पहले ये इंसान मैच्योर नहीं था, पहले ये इंसान चीज़ों को समझ समझ के बाहर थी, you know situation out of control थी, पर अब देखिए यहाँ पर भी जो है परिपक्वता नजर आई है, है ना। आप दोनों मैच्योर हो रहे हो, आप दोनों को सबक मिलने के बाद, जुदाई होने के बाद अनुभव आप दोनों को हो चुका है और आप एक, एक जो है बिल्कुल पके हुए फल की तरह, you know जो जो आप अनुभव करके बैठा हुआ है कि रिलेशनशिप में गद्दारी होती है, धोखा होता है, तो उसके बाद क्या होता है, मैच्योरिटी वाली एनर्जी यहाँ पर निकल कर आई है। दैट मीन्स आपके पर्सन भी अब मैच्योर हो चुके हैं, इनको समझ आ चुकी है, समझदार हो रहे हैं ये इंसान, तभी जाकर तो अपने धोखे का भी एहसास है, इनके इनका आपके लिए प्यार और आपका इनके लिए प्यार, ये सारी चीज़ों का जो है अनुभव और जो है परिपक्वता यहाँ पर दोनों ही चीज़ें नज़र आई है। इसके नीचे मुझे इंटीग्रेशन का कार्ड भी नज़र आ चुका है जो बताता है कि आने वाले दिनों में आप दोनों फिर से एक होने वाले हो, जुड़ने वाले हो। अभी यहाँ पर टू ऑफ सोर्ड्स नज़र आया है, जो मैं कह रही हूँ ना कि दिल और दिमाग का ही यहाँ पर लड़ाई चल रहा है। देखिए फाइटिंग भी आई है, यहाँ पर माइंड का भी कार्ड आया है, यानी कि दिल और दिमाग के बीच में थोड़ा सा कन्फ्यूजन है, थोड़ा सा डाउट है। आपके पास आकर शेयर करने के लिए थोड़ी सी प्रॉब्लम ये इंसान महसूस कर रहा है, है ना। तो थोड़ी सी समस्या यहाँ पर है, पर मैं बहुत जल्दी आप दोनों के बीच में रियूनियन होता हुआ भी देख रही हूँ पाइल नंबर वन। तो चलिए अब देखते हैं कि ये आपको कौन सा मैसेज देना चाहते हैं, क्या बताना चाहते हैं आपको। You push me to be positive. मैंने आपसे ये भी कहा था गाइस, जब सेवन ऑफ सोर्ड्स को मैंने देखा था तभी मैंने आपसे कह दिया था कि ये इंसान you know कि कुछ लोगों के तो आंखों के सामने ही ये you know हर पल छलावा करना, हर पल बात बात पर छोटी छोटी बात पर झूठ बोलना, हर पल जो है you know भागते रहना, आपको इग्नोर करते रहना, मतलब आपके आंखों के सामने ही आपको, आपके सामने बहुत सारी चीज़ें इस इंसान ने की है। फिर भी जो है आपने हमेशा इनको नज़रअंदाज किया है, इनकी गलतियों को छुपाया है, पर्दा डाला है, ये मैंने आपसे कहा था। तो यहाँ पर ये शायद यही बात आपसे कहना चाहते हैं, you push me to be positive. तुमने मुझे हमेशा you know positivity की तरफ जो है तुमने मुझे आगे बढ़ाया है, है ना। मैं, मेरे अंदर नेगेटिविटी थी, मेरे अंदर गलत गलत चीज़ें थी, मैं एक डेविल था, मेरे अंदर बहुत सारी गलतियाँ थी जिस जो माफ़ी के लायक नहीं थी, पर तुमने हमेशा जो है मुझ में जो है पॉजिटिविटी तुमने देखी है, मुझे हमेशा अच्छे रास्ते पर चलने पर तुमने मुझे गाइड किया है। तो आपका ये जो सपोर्ट है ये इंसान कभी नहीं भूल सकते। ये है पहला मैसेज नंबर 21 इनकी तरफ से आया है guys. You make me smile for no reason. देखिए अभी भी इनका यही चक्कर चल रहा है, you know कि क्वीन ऑफ कप्स की दो दो एनर्जी आई थी, मतलब आपके बारे में जब भी ये इंसान सोचता है ना तो ये इंसान अंदर ही अंदर मुस्कुराता है गाइस। यानी कि बाकी बातें तो अपनी जगह पर है, धोखा अपनी जगह पर है, है ना, सारी चीज़ें पास्ट में जो भी हुआ है वो तो अपनी जगह पर है, पर आपको सोचने भर से इस इंसान को जो है एक हैप्पीनेस महसूस होती है, चेहरे पर स्माइल आता है इस इंसान के। और जब ये अपने आप अपने अंदर झांकते हैं ना तो इनकी वो सारी जो स्माइल है, चेहरे की जो हंसी है ना, वो गायब हो जाती है, क्योंकि इतना बड़ा धोखा इन्होंने किया है। तो इनकी ज़िंदगी में मैं देख पा रही हूँ कि आप एक खुशियों का एक सोर्स हो, आप वो वजह हो जो इनको खुश करता है, जो इनके इनके दर्द को दर्द में जो है हील करते हो आप इनको, ठीक है। तो आपको सोचने भर से भी थोड़ा सा रिलीफ जो है ये महसूस कर पाते हैं गाइज, समझ रहे हो। तो चलिए अब मैसेज भी देख लेते हैं दो चार इनकी तरफ से।
ज़्यादा नहीं निकालूंगी गाइस, मैं बस दो या तीन मैसेज इनकी तरफ से आपको दूंगी, ठीक है। लव यू इन्फिनिटी, तो ये कह रहे हैं कि इन्फिनिटी का मतलब होता है जिसकी कोई लिमिट नहीं है, जिसे हम काउंट नहीं कर सकते, जिसे हम गिन नहीं सकते। तो इतना सारा जो है प्यार ये आपको दे रहे हैं, ये कह रहे हैं, देखिए क्योंकि क्वीन ऑफ कप्स भी दो आया है, है ना, जो बार बार ये बता रहा है कि ये आपके प्यार को समझ रहे हैं, आपके प्यार को मिस कर रहे हैं, आपके प्यार का एहसास हो रहा है इस इंसान को। तो ये आपको ढेर सारा प्यार दे रहे हैं और कह रहे हैं कि लव यू इन्फिनिटी, जिसकी जो है कोई गिनती नहीं है, इतना प्यार ये इंसान आपसे करते हैं और आपको भेज रहे हैं। I would do anything for you, ये कह रहे हैं कि मैं तुम्हारे लिए अब कुछ भी करूंगा, कुछ भी करूंगा। ये, ये करेंगे भी गाइस, क्योंकि मैंने कहा ना कि इस ट्रांसफॉर्मेशन के बाद, चेंजेस के बाद, कर्मा की जो है शिफ्ट के बाद ये इंसान आपकी तरफ आएगा। और मैंने ये भी कहा था कि सिक्स ऑफ पेंटिकल्स आया है जो बता रहा है कि ये आपको वो सब कुछ गिन गिन कर हिसाब किताब से जो है आपको वो सारी चीज़ें वापस करेंगे जो इन्होंने आपसे लिया है, जो इन्होंने आपसे छीना है या कर्मा ने इन्होंने कर्मा ने आपसे छीना है। तो ये कह रहे हैं कि मैं तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकता हूँ, कुछ भी। अच्छा, शायरी एक निकल कर आई है, रंजिश ही सही दिल दुखाने के लिए आ, रंजिश ही सही दिल दुखाने के लिए आ, आ फिर से मुझे छोड़ जाने के लिए आ। यानी कि कुछ भी सोच लो, क्योंकि धोखे के बाद तो एक तरीके की दुश्मनी ही है, है ना, दुश्मन ही बन गए हैं ये इंसान आपके लिए, है ना। पर आप तो इनको शायद दुश्मन मानते नहीं हो, पर इनको ये कहीं ना कहीं फील है, फीलिंग है कि शायद मैंने इतना बुरा किया है तो शायद इनकी नज़रों में मैं you know गुनहगार तो हूँ ही, दुश्मन भी हो, हो चुका हूँ इनकी नज़रों में। इसी वजह से तो ये सोच रहे कि आप इनको माफ़ कर पाओगे या नहीं। तो ये कह रहे कि चाहे जितनी भी दुश्मनी क्यों ना हो, एक बार जो तू तुझे जो है मेरी ज़िंदगी में आना है, भले ही तुम फिर से मुझे छोड़कर चली जा, पर एक बार तू आ। वाह गाइस, तो ये तीन मैसेजेस मैंने आपके लिए निकाले हैं आपकी पर्सन की तरफ से। आई होप आपको रीडिंग समझ में आई है, आपको रीडिंग पसंद आई है। एंड प्लीज़ पॉजिटिव होकर रीडिंग को देखिए, ये मत सोचिए कि ऐसा नहीं होगा वैसा नहीं होगा, है ना, ऐसी नेगेटिविटी नहीं चाहिए गाइस, समझ गए। तो इतना कहते हुए रीडिंग को कर रही हूँ क्लोज। आपको रखना अपना बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। I love you all, take care, नमस्ते and bye bye guys. Hey guys, welcome back. So जिन्होंने भी पाइल नंबर टू सेलेक्ट किया है, B K H, P S X, E I J, N U W और जेड, दिस मीन्स हमारा पाइल नंबर टू। तो गाइस सबसे पहले हम ये देखेंगे कि यूनिवर्स आप दोनों के लिए या फिर आपके पर्सन के लिए उनकी तरफ से क्या है गाइडेंस, उनकी तरफ से क्या है मैसेजेस। उसके बाद हम आपके पर्सन की बातें रखेंगे कि आपके पर्सन आपसे क्या कहना चाहते हैं, आपको क्या बताना चाहते हैं। तो I am going to pick three cards. यहाँ से मैं तीन कार्ड्स निकाल रही हूँ।
सच्चाई क्या है, ट्रुथ क्या है, जानना है गाइस हमें। गाइस यहाँ से मैं निकाल रही हूँ तीन कार्ड्स, ठीक है, तीन कार्ड्स यहाँ से निकालूंगी। गिल्ट, पहली एनर्जी गिल्ट, गुड, होना भी चाहिए, <clears throat> गिल्ट होना भी चाहिए। सॉरो, नंबर नाइन, नंबर एट, सीक्वेंस से निकला है एट और नाइन। अब एक और breakthrough, number eleven, breakthrough. Bottom में क्या है देख लेते हैं। नंबर टू आया है इनर वॉइस। वाओ, इस डेक से पहले पांच कार्ड्स निकालेंगे और दूसरे डेक से फिर पांच कार्ड्स निकालेंगे, ठीक है। मैं कुछ मैसेजेस भी पुल आउट करने वाली हूँ, तो रीडिंग लास्ट तक देखिए। यहाँ पर तो बहुत ज़्यादा पछतावा, शर्म वाली एनर्जी है गाइस, गिल्ट वाली एनर्जी है। देखते हैं क्या इन एनर्जीज से tarot मैच होती है। और ब्रेक थ्रू भी है यहाँ पर। <laughs> एट, नाइन, इलेवन और नंबर टू इम्पॉर्टेंट है। Three of wands, oh my god, karmic, karmic account है गाइस, कर्मा वाली रीडिंग है, कार्मिक अकाउंट है इस इंसान का आपके साथ। डेविल आया है। लॉन्ग डिस्टेंस भी बहुत है गाइस, यहाँ दो कार्ड्स लॉन्ग डिस्टेंस को दिखा रही है। टावर भी आया है। ओ हो, तो इन सारी चीज़ों की वजह से गिल्ट है, इन सारी चीज़ों की वजह से, वजह से शर्मिंदगी है।
Four of wands, bottom ace of cups. क्या कहना चाहते हैं आपके पर्सन आपसे, क्या बताना चाहते हैं, क्या बताना है इनको आपको, क्या सुनाना चाहते हैं ये इंसान आपसे? मून की एनर्जी आई है, हर्मिट आ गया। ओहो, मेजर अरकाना के तीन तीन कार्ड्स, क्या बात है गाइस। देखिए डेविल के नीचे हर्मिट है, देख लीजिए गाइस। थ्री ऑफ वैंड्स के नीचे मून है। एस की दो एनर्जी, एस ऑफ सोर्ड्स आया है, नाइन ऑफ पेंटिकल्स आपकी एनर्जी निकल कर आई है। फिर से एस की एनर्जी, तीन एस आ चुके हैं और फिर से जो है देखिए बॉटम की जो एनर्जी है वो मैच हो चुकी है गाइस इस डेक से। Four of wands, four of wands, success and marriage celebration यहाँ पर होने वाला है। ये फ्यूचर की एनर्जी है। तो चलिए अभी अभी बताते हैं कि फ्यूचर तो है ही, पर अभी क्या ये इंसान कहना चाहते हैं, आपको बताना चाहते हैं। तो चलिए साइन और एलिमेंट की तरफ बढ़ते हैं। जैसा कि मैंने कहा आज रीडिंग में तीन मेजर अरकाना है। कैप्रिकॉन आज बहुत स्ट्रांग है और कार्मिक के लिए रीडिंग मैच हो सकती है, ठीक है, कार्मिक कनेक्शन के लिए, और पास्ट लाइफ कनेक्शन भी आप दोनों का है गाइस, ये भी आप समझ लो, ठीक है, पुराना रिश्ता है। दूसरा वर्गो की एनर्जी है, तीसरा पाइसेस की एनर्जी है। इसके अलावा फायर साइन है लियो, सेजिटेरियस, एरिस, सिंह, धनु, मेष राशि। वाटर साइन है कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि। इसके अलावा एयर साइन है जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि। साथ ही साथ अर्थ साइन भी है टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन, वृषभ, कन्या और मकर राशि। सारे के सारे मौजूद है आज की रीडिंग में साइन और एलिमेंट। तो सबसे पहले इस इंसान ने क्या कहना है, क्या सुनाना है, ये हम बाद में बात करेंगे। पहले ईश्वर को क्या बताना है आपको, ईश्वर क्या कहना चाहते हैं आपसे इस इंसान के बारे में, इसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले घनघोर अंधेरा है गाइस, अंधेरा ही अंधेरा है आपके पर्सन की जिंदगी में, ठीक है। अंधेरा किस वजह से है, क्या कारण है, है ना। शायद आपसे दूर होने का फैसला इस इंसान का खुद का था, है ना। इसमें आपने प्रेशर नहीं दिया होगा, गलती आपने नहीं की होगी। इस इंसान ने ही दूर जाने का फैसला आप, आपके साथ लिया है, इनका सोलो डिसीजन था, ये मैं देख पा रही हूँ। क्योंकि देखिए थ्री ऑफ वैंड्स दूरी को दिखा रहा है, यहाँ पर मून का कार्ड आया है जो मजबूरी को दिखा रहा है, तो मजबूरी की वजह से दूर हुआ है ये इंसान, ठीक है। दूरी की वजह क्या है? इनका प्रॉब्लम, इनकी, इनके लाइफ में रिस्ट्रिक्शंस, इनका जो है मन के अंदर बहुत सारा शक का होना, डाउट का होना, तकलीफ होना, है ना, डर की भावना होना, है ना, प्रॉब्लम्स को जो है सॉल्व करने की हिम्मत नहीं कर पाना, हैसियत का कम होना, ये सारी चीज़ें डाउट शक को पैदा करती है। तो दूर होने के पीछे की वजह इनकी खुद की है, इनकी ही प्रॉब्लम्स है जिनका सॉल्यूशन इनके पास नहीं था। तो समझ में आ गया कि कारक कौन था, कारण कौन था, आपके पर्सन खुद थे। तो ये सारी चीज़ें जो यहाँ पर हुई है उसकी वजह से यहाँ पर मुझे अंधेरापन अभी नजर आता है, क्योंकि देखिए यूनिवर्स ने ही हमें बता दिया कि बहुत बुरी तरीके से पछतावा है, गिल्ट, गिल्ट और सॉरो, ये दोनों ही एनर्जीज देखिए हमें आपके पर्सन ने नहीं भेजी है। ये ऊपर वाला आपसे कह रहा है, ऊपर वाला आपसे बता रहा है कि ये इंसान अभी इस माहौल में है, इस इंसान की ज़िंदगी में अभी ये चल रहा है, है ना। इनके अंदर का जो राक्षस है, इनके अंदर की जो डेविल था, इनके अंदर में जो गलतियां थी, पाप था, वो सारी चीज़ें जो है इनको खुद को नोच रही है। देखिए इस पिक्चर का आप देख लोगे, नंबर एट है, आपको नजर आएगा एक इंसान है जो इतना परेशान है, जो इतना डिप्रेशन में है, एंजाइटी है, जैसे कि इनका सर फट जाएगा किसी भी वक्त, जो है इनको नोच रहे हैं, इनका डेविल इनको अंदर से नोच रहा है, समझ रहे हो। डेविल खास में डेविल नहीं नोच रहा, डेविल निकल रहा है इनके अंदर से, जो पछतावे की शक्ल में निकल रहा है, समझ गए। क्योंकि यहाँ पर हर्मिट आया है जो इनके अवेकनिंग को दिखा रहा है, इनके आध्यात्मिक जर्नी को दिखा रहा है, इनके जो है अच्छे सफर को दिखा रहा है, इनके अंदर से वो जितनी भी गंदी गंदी आत्माएं थी, है ना, जो जिसकी वजह से ये इंसान आपके साथ बुरा कर रहा था, जिसकी वजह से ये इंसान आपको दर्द दे रहा था, वो सारी चीज़ें निकल रही है। और इनको जो है लग रहा है कि पूरा का पूरा you know इनके बालों को नोचा जा रहा है, इनको सुकून नहीं मिल रहा, बेचैनी फील हो रही है, नींदें नहीं आ रही है, पछतावा इतना ज़्यादा है, है ना, कि खुद को जो है बुरी तरीके से खुद को जो है ये इंसान दोषी मान रहे हैं। गिल्ट की एनर्जी यहाँ पर ना जो है निकल कर आ चुकी है, जो ईश्वर ने हमें बताया है कि ये इंसान अभी इस कंडीशन में है गाइज, गिल्ट है। अब गिल्ट के गिल्ट गिल्ट के अलावा यहाँ पर नंबर नाइन सीक्वेंस में निकल कर आया है, जो इनके अंदर के दर्द को दिखा रहा है, अकेले आंसू बहाने को दिखा रहा है, अकेले रोने को दिखा रहा है, अकेले तड़ अकेला ये जो वर्ड है ना, इसे आप महसूस कीजिए, अकेला ही सब कुछ ये इंसान बर्दाश्त कर रहा है, अकेला, क्योंकि इन्होंने खुद जो है ये रास्ता चुना था, इनका जो पाथ था, इनका इनके पास डायरेक्शंस थे, ये चाहते थे, ये अगर चाहते तो आपके साथ you know इस इस डर की वजह से इन्होंने आपसे अलग ये इंसान हुआ है। अगर ये चाहते तो you know अपना रास्ता चेंज कर सकते थे, इस तरफ जाने के बजाय ये आपकी तरफ मुड़ सकते थे, इस तरफ जो है साथ देने की बजाय ये आपका साथ दे सकते थे, पर इनका खुद का ही चयन था ये कि मुझे इस रास्ते पर जाना है, आपको छोड़कर जाना है। तो अभी जो है आपको छोड़ने के बाद ये इंसान अकेला ही सारी चीज़ें भुगत रहा है, पेन भुगत रहा है गाइस, हैवी पेन भुगत रहा है, आंसू भी बहा रहा है, है ना, अकेला महसूस भी कर रहा है, रो रहा है, तन्हा है ये इंसान। पर कहाँ पर जाकर बताए अपने इस दर्द को, कहाँ पर जाकर छलकाए, जगह नहीं है, क्योंकि वो वो रास्ता इन्होंने खुद बंद किया है जो रास्ता आपकी तरफ पहुंचता था, है ना। गलती किसकी है यहाँ पर? गलती इस इंसान की ही है, है कि नहीं? तो वो सारा चीज़ यहाँ पर देखिए एक बहुत खूबसूरत तरीके से जो है एहसास की तरह इनको वो सारी चीज़ें एक एक करके ना इनसे जो है कर्मा इनको दिया जा रहा है। ये इंसान जो है बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में मुझे नज़र आते हैं गाइस, और मुझे बहुत दया भी आ रही है इस इंसान को देखकर, बहुत दया आ रही है, क्योंकि मैं जानती हूँ ना गाइस कि गलती इनकी इनकी तो है, डायरेक्ट वे में गलत ये इंसान है, पर आपको ये समझना है कि पीछे जो पावर है ना, उस पावर ने इनसे ये करवाया है, क्योंकि यहाँ पर कार्मिक कनेक्शन ऑलरेडी नजर आ चुका है, यानी कि कर्मा ने ही करवाया है। आप दोनों के बीच में एक you know shift था, साइकिल था, आप दोनों के बीच का एक सफ़र था, है ना, जिसके वजह से ही यहाँ पर जो है ये सारी चीज़ें हुई है। अब हमें क्या होता है कि हमारी खुली आंखों से मुजरिम तो नज़र आ जाता है, पर किस वजह से वो मुजरिम बना है वो सिचुएशन हमें नज़र नहीं आती। तो सिचुएशन यहाँ पर कर्मा है और मुजरिम यहाँ पर आपके पर्सन है, जिन्होंने जो है आपसे अभी दूरी बनाई है, और उसके बाद जो है ये इंसान खुद तड़प रहा है, ये इंसान खुद जो है अपने आप को माफ़ नहीं कर पाने वाली एनर्जी में है, सता रहा है, इनके अंदर का डेविल निकलना चाहता है गाइस, निकाला जा रहा है। इनका अंदर का जो डेविल था, जो गुनहगार था, जो मुजरिम था, वो इन्हें बहुत ज़्यादा तड़पा रहा है अभी इस वक्त, ऐसा नज़र आ चुका है, क्योंकि गिल्ट सौरों के साथ हर्मिट भी आया है, जो इनके एक सफ़र को दिखा रहा है, आध्यात्मिक जर्नी जर्नी को दिखा रहा है। अकेलापन, आइसोलेशन, सैडनेस, उदास उदासी, है ना, बाहर ज़्यादा घुलना मिलना नहीं है, बाहर के दुनिया से जो है संपर्क टूटने वाली एनर्जी, ऊपर वाले से संपर्क बनने वाली, कांटेक्ट में रहने वाली एनर्जी आपके पर्सन की नज़र आई है। और ये सारी चीज़ें इस कर्मा की वजह से ही, यहाँ पर कर्मा को दोष देना शायद सही रहेगा। आपके पर्सन को दोष ना दे, आपके पर्सन को मुजरिम ना बनाए, कर्मा को दोष दे। कर्मा की वजह से हुआ है, पर कर्मा को भी आप कैसे ब्लेम कर सकते हो, क्योंकि आपने ही तो ये बोया था जो आपको मिल रहा है। समझ गए? तो ये आपको क्लियर हो चुका है। अब आपके पर्सन और क्या-क्या चीज़ें सोच रहे हैं, क्या-क्या चीज़ें महसूस कर रहे हैं, चलिए इसके बारे में भी बात करते हैं। आपकी एनर्जी आई है नाइन ऑफ पेंटिकल्स की, जो बताता है कि दूरी बना दी है मैंने, उस इंसान से बनाई है दूरी, उस इंसान का साथ नहीं दिया जो जिसने हमेशा मेरा साथ दिया है। नाइन ऑफ पेंटिकल्स एक परफेक्ट पार्टनर की एनर्जी होती है, you know, कि जिसमें कहीं पर भी एक छोटा सा भी दाग ना हो, जिसमें कोई कमी ना हो, जिस इंसान में हर चीज़ you know सहने की ताकत हो, हर फैसला लेने की हिम्मत हो, तो ऐसे इंसान के रूप में ये इंसान आपको महसूस कर रहे हैं। नाइन ऑफ पेंटिकल सक्षमता वाली एनर्जी होती है, सक्षम जीवन साथी वाली एनर्जी होती है, जो हर चीज़ में जो है कैपेबल है, जिसमें हर तरीके का खूबसूरती है, जिसमें हर चीज़ को अंजाम तक पहुंचने का पावर है। इस तरीके से आपको सिंगल एनर्जी में आपके पर्सन देख रहे हैं दैट मेरे से बोल्ड तो ये है, मुझ में देखे कुछ चीज़ करने की, कोई फैसला लेने की, इनका साथ देने की हिम्मत मुझ में नहीं थी, पर इस इंसान में वो सारी हिम्मत है, सारी काबिलियत है। और ऐसे इंसान के रूप में आपको एक बोल्ड, एकदम सक्षम, इंडिपेंडेंट सिंगल इंसान की तरह देखते हैं, यानी कि एक बेस्ट पार्टनर की तरह आपको जो है ये इंसान मिस कर रहे हैं अभी की एनर्जी में। इनको ये आपसे यही कहना, ये इनकी जो फर्स्ट बात है जो ये आपसे कहना चाहते हैं ना कि मुझ में वो नहीं है जो तुम में है, मुझ में वो बात नहीं है जो तुम में है, और मैंने ऐसे इंसान को खो दिया है या अपने से दूर कर दिया है। और इसी बात का गिल्ट यहाँ पर इनको बहुत ज़्यादा सता रहा है कि खोया तो किसे खोया, देख लो। अगर आप किसी और की ज़िंदगी में चले गए ना गाइस, तो ये ताउम्र ही इंसान पछताता रहेगा कि मैंने किसे खो दिया है। देखो, जिस इंसान पर मेरा हक था उस इंसान को जो है मैंने हमेशा के लिए खो दिया। अगर आपकी मैरिज बाय चांस किसी और के साथ हो जाती है, वो होगी नहीं, क्योंकि मुझे यहाँ पर मैरिज का कार्ड आप दोनों के लिए वो भी डबल निकल कर आ चुका है, बॉटम में भी और यहाँ पर भी। तो मैरिज तो इस इंसान के साथ आपकी पक्की है, पक्की है गाइज, पर सभी की तो नहीं है क्योंकि ये general reading है। कुछ लोगों का तो यहाँ पर आ, हो सकता है कि किसी और के साथ कर्मा जुड़ा हुआ है, है ना। तो अगर आपकी मैरिज कहीं बाई चांस किसी और के साथ हो गई तो ये इंसान ज़िंदगी भर जो है अपने इस फैसले पर, अपने इस दूर जाने के फैसले पर पछताता ही रहेगा गाइस, पछताता ही रहेगा, आप समझ लो। हर्मिट आया है जो बता रहा है कि ये इंसान डिलेज तो कर रहा है, इनकी अवेकनिंग की वजह से देर फरमा रहा है, कांटेक्ट आपको नहीं कर रहा, आपको मैसेज नहीं कर रहा, कॉल नहीं कर रहा, रिलेशनशिप का ऑफर आपको नहीं दे रहा, दूर भाग रहा है आपसे, आपसे दूर भाग रहा है तो क्या हुआ, ये इंसान ऊपर वाले के साथ जो है नज़दीक हो रहा है, ऊपर वाले के साथ कांटेक्ट में है। तो एक अच्छी चीज़ को पाने के लिए अगर देर भी होती है, वक्त भी लगता है, समय भी लगता है, तो इसे हमें जो है एक्सेप्ट करना होता है गाइस। समझ लीजिए, समझ लीजिए, क्योंकि मैं देख रही हूँ ना कि इनके अंदर से देखे वो वो राक्षस, वो डेविल, वो शैतानी जो भी ताकतें थी, जो इनसे गुनाह करवा रहा था, जो इनसे इनको जो है आपसे दूर करवा रहा था, उसे निकाला जा रहा है। गिल्ट, समझ गए, ये सारे हर्मिट की वजह से ही तो हो रही है। तो देरी हो तो क्या फर्क पड़ता है पाइल नंबर टू, कोई फर्क नहीं पड़ता। इस इंसान के जहन में वो टावर मोमेंट बहुत है। इस कार्ड का मुझे लग रहा है कि आज की रीडिंग में दो मीनिंग है। एक तो जो आपके साथ घटी घटनाएं हैं, जो टावर हुआ है, जो बर्बादी हुई है, जो जो रिलेशनशिप में तोड़ा गया है, चाहे वो प्यार को तोड़ा गया, चाहे रिश्ते को तोड़ा गया, चाहे भरोसे को तोड़ा गया, है ना, चाहे दूरी आई गई, तो जो भी टावर मोमेंट आया है उस टावर मोमेंट की वजह से भी इंसान इस पछतावे में है, है ना, कि काश ये रिश्ता ना टूटा होता, काश ये इंसान आ, से मैं दूर ना हुआ होता, काश इस इंसान के भरोसे को मैं जीत पाता, काश मैं इस इंसान को साथ दे पाता, पर ये इंसान कर नहीं पाया। तो टावर मोमेंट को यानी कि पास्ट की चीज़ों को, रिलेशनशिप में हुई जो भी पास्ट की बातें थी, पास्ट का जो रिग्रेट है, उन रिग्रेट को बहुत ज़्यादा महसूस करता हुआ नजर आया है आपका पर्सन। और आपसे यही कहना चाहते हैं कि रिलेशनशिप को तोड़कर I am not happy, relationship से दूर होकर मैं खुश नहीं हूँ, तुम्हारा साथ छोड़कर मैं खुश नहीं हूँ, मुझे इन सारी चीज़ों का अंदर से ही एहसास है, अंदर से ही फील है, समझ रहे हो। तो टावर को तो याद करें और साथ ही साथ प्रेजेंट सिचुएशन में भी मुझे लग रहा है कि ये इंसान थोड़ा सा टावर मूवमेंट में ही है, टावर मूवमेंट का सामना कर रहा है। हो सकता है फैमिली में, हो सकता है दोस्तों में, हो सकता है कैरियर में, हो सकता है बिजनेस में, ये इंसान कुछ ना कुछ झटके भी पा रहा है गाइस, क्योंकि कर्मा की रीडिंग आती है तो ये सिर्फ पास्ट की बातें नहीं होती है, ये प्रेजेंट में भी चल रहा होता है, ठीक है। तो ये आपसे ये भी कहना चाहते हैं कि ज़िंदगी में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसका सामना मैं कर रहा हूँ, जिसकी वजह से मैं परेशान हूँ, जिसकी वजह से मैं तकलीफ़ों में हूँ और मैं झेल रहा हूँ, झेल रहा हूँ। और ये सारा चीज़ इनको कर्मा ही मिल रहा है, आपको तो मिल रहा है, मिल चुका है, इनको भी मिल रहा है गाइस। देखिए झटके मिल ही रहे हैं, समझ गए। तो बाकी चीज़ें यहाँ पर और क्या क्या है गाइज, बाकी चीज़ें यहाँ पर मून का एनर्जी आया है। मैं आपसे बता दूं गाइज, मेजर अरकाना का हर्मिट अगर सच है तो मेजर अरकाना का मून भी सच है, जो बता रहा है कि अभी इस वक्त फिलहाल, अभी इस पोजीशन में, अभी इस टाइम में, है ना, क्योंकि ये जो समय है ये आपका और इनका समय है, ये डिवाइन समय नहीं है, आप समझ लो इस बात को। हम कहते हैं ना कि हमारा वक्त बुरा है, हमारा समय बुरा है, हमारा कर्मा बुरा है, है ना, तो ये हमारा समय होता है, पर डिवाइन का समय, डिवाइन टाइम यानी कि ईश्वर का समय तो आना बाकी है। अभी आपका चल रहा है, इनका चल रहा है, ऊपर वाले का चलना तो अभी बाकी है, ऊपर वाले का आना तो अभी बाकी है गाइस, समझ लो इस बात को। तो इस समय में यानी कि अभी आपके पार्टनर के टाइम में और आपके अभी इस समय में जो चल रहा है, इसमें अभी भी चीज़ों को लेकर प्रॉब्लम्स है, अभी भी यहाँ पर <clears throat> चीज़ें क्लियर नहीं है, समझ रहे हो। मून का जो दूसरा डेक होता है उसमें अगर आप देखोगे तो आप देख पाओगे कि मून के कार्ड में हमेशा मून की जो आंखें हैं वो झुकी हुई होती है, आंखें बंद होती है। यहाँ पर आपको समझ में नहीं आ रहा, पर आपको मैं जब दूसरे डेक से कभी कार्ड निकलेगा तो मैं आपको दिखाऊंगी कि मून के कार्ड में हमेशा मून का जो आंखें होता है वो बंद होता है। ये गिर गया था मेरे हाथ से गाइस। तो उसका मतलब क्या होता है कि बंद आंखों के पीछे अभी भी बहुत सारी चीज़ें रहस्यमयी हैं, यानी कि छुपी हुई है। आपके पर्सन भी आपसे बहुत सारी चीज़ें छुपा रहे हैं, बहुत सारी अपनी भावनाओं को छुपा रहे हैं। इसमें फीलिंग्स हो सकते हैं, इमोशंस हो सकते हैं, आपके लिए प्यार हो सकता है। ये जो जुदा हुए हैं, है ना, उसमें किस वजह से जुदा हुए हैं वो बातें छुपी हुई है, कमिटमेंट किस वजह से नहीं दे पाए वो चीज़ें छुपी हुई है, ज़िंदगी में अभी कौन से टावर्स आ रहे हैं वो छुपे हुए हैं, यानी कि ये इंसान आपसे बहुत सारी सच्चाई अभी भी छुपा रहे हैं, ठीक है, क्योंकि उनके वो आंखें खोलने का वक्त नहीं आया है, उनका वो डिवाइन टाइम नहीं आया है। इसी वजह से इस इंसान ने हद से ज़्यादा ही आपके साथ हर चीज़ को छुपा कर अभी भी रखा हुआ है, क्योंकि ग्रहण है, ये आप दोनों का समय चल रहा है, ऊपर वाले का समय यहाँ पर नहीं आया है। जब ये ग्रहण हट जाए और ये इंसान आपके सामने सारी चीज़ें सच्चाई के साथ बोल दे। कहने का मतलब साफ साफ ये है कि अभी भी पर्दे के पीछे बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको ये नहीं बता रहा है ना। क्या नहीं बता रहा, इनका दर्द नहीं बता रहा, इनका आपके लिए प्यार ही इंसान नहीं बता रहा है, क्योंकि बताने का वो सही समय नहीं आया है। और हर्मिट भी यहाँ पर है जो कह रहा है कि हर्मिट के बाद ही, हर्मिट के ख़त्म होने के बाद ही, है ना, इस इंसान के बदलने के बाद, इस इंसान के सुधरने के बाद, इस इंसान के अंदर से वो सारी गलत चीज़ें, है ना, हटाने के बाद, चेंजेस आने के बाद ही जो है ये ग्रहण भी हटेगा। ये समय डेफिनेटली आएगा गाइस, समय डेफिनेटली आएगा, क्योंकि इनमें अभी मुझे करेज नज़र नहीं आती, इनमें वो साहस नज़र नहीं आ रहा गाइस, जिसकी वजह से ही इन्होंने आपका साथ छोड़ा है। कमिटमेंट का फोबिया, मैरिज का फोबिया, फैमिली के खिलाफ जाने का फोबिया, फोबिया मतलब डर होता है, फोबिया का मतलब डर होता है, तो इन चीज़ों को लेकर डर है यहाँ पर अभी भी है। और आपका साथ देने के बजाय इस इंसान ने अकेला रहना ही चूज कर लिया, या फिर अकेला आ, साथ, आपका साथ छोड़कर दर्द में रहना ही जो है इनको जो है शायद आसान रास्ता नजर आया होगा। इसी वजह से तो इन्होंने अपना रास्ता चेंज कर लिया। जिस रास्ते पर आप थे उस रास्ते को छोड़कर दूसरी तरफ ये इंसान गया है, तो किसी बहुत बड़े डर के वजह से गया है। पर डर को मैं दूंगी कर्मा का नाम। यहाँ पर जो डर है ये डर है कर्मा की वजह से, समझ रहे। तो एक बहुत खूबसूरत जर्नी इनकी यहाँ पर है। आइसोलेशन हो कोई बात नहीं, अकेलापन हो कोई बात नहीं, प्रोग्रेस तो है, सुधरने का प्रोग्रेस यहाँ पर चल रहा है। दूसरी तरफ यहाँ पर आया है डेविल का कार्ड। अगर ये कार्मिक कनेक्शन ही है ना गाइस, क्योंकि ट्विन ट्विन फ्लेम भी है, देखिए ट्विन को लेकर भी निकल कर आया है दो दो कार्ड्स। तो अगर ये कार्मिक या ट्विन दोनों ही है तो भी मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर फिजिकल अट्रैक्शन भी बहुत ज़्यादा है। ये इंसान आपसे दूर होकर भी ना इतना ज़्यादा कनेक्शन महसूस करता है, जुड़ाव महसूस करता है, अट्रैक्शन महसूस करता है, डिज़ायर्स महसूस करता है, आपको जो है इतना इतना आपके लिए इतना ज़्यादा तड़पता है ये इंसान। तड़पने का सेंस कैसा है? तड़पने का सेंस यहाँ पर ऐसा है, फिजिकल कॉन्टैक्ट की बातें मैं कर रही हूँ।
मेल फीमेल में एक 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 लड़का और लड़की के बीच में फिजिकल अट्रैक्शन ये बहुत नॉर्मल सी चीज़ें हैं, है ना। तो वो अट्रैक्शन भी यहाँ पर बहुत ज़बरदस्त है और ये इंसान आपसे ये कहना चाहते हैं कि मैं तुम्हें भूल नहीं पा रहा, तुम्हारे अट्रैक्शन से मैं दूर नहीं हो पा रहा। दिन रात ये इंसान आपको जो है याद कर रहे हैं गाइस, समझ रहे हैं। फिजिकल अट्रैक्शन तो है ही, और मैं इसलिए कह रही हूँ कि डेविल के नीचे हर्मिट आया है। अगर प्यार कम और सेक्स ज़्यादा है ना इस इंसान के दिमाग में, तो वो भावनाएं यहाँ पर देखिए कंट्रोल हो रही है, कंट्रोल हो रही है। इस इंसान के डेविल, इस इंसान के अंदर से डेविल को भी निकाल रहा है हर्मिट, ठीक है। और इनको जो है आपके, इनके मन में आपके लिए प्यार पैदा हो रहा है, प्यार पैदा करवा रहे हैं यूनिवर्स। तो टाइम तो लगेगा पाइल नंबर टू, टाइम लगेगा। अभी देखिए सारा इनको, सारी इनकी जो है जर्नी यहाँ पर स्टार्ट हो रही है कि कैसे इन्होंने आपको धोखा दिया, किस वजह से आपसे दूर हुए, किस तरीके से जो है आपको ये अपने लिए परफेक्ट मान रहे हैं, sexually perfect, physically perfect, financially perfect, looks wise perfect हो आप इनके लिए, है ना। हर तरीके से आपको जो है परफेक्ट ये इंसान मान रहा है और ये सारी सारी चीज़ें बदलाव की वजह से हो रही है, ठीक है। अब बात करते हैं आने वाले दिनों में क्या होगा और क्या होने वाला है, ठीक है। ये सारी चीज़ें तो इन्होंने आपको बता दी, दैट कनेक्शन इतना मजबूत है और पास्ट लाइफ कनेक्शन भी है, तो भूल तो पाना मुश्किल ही है। सोच रहे हो कि ना के बराबर है आपको भूल जाए ये इंसान। तो आने वाले में वक्त में मैं देख रही हूँ इसकी जो कदम ये इंसान अभी नहीं उठा रहा, देखिए थ्री ऑफ वैंड्स यहाँ पर भी कदम नहीं उठ रहा, यहाँ पर भी स्ट्रिप जो है you know नाप तोल करने वाली एनर्जी है, आगे बढ़ना चाह चाहत है, you know पहुंचना भी चाहते हैं डेस्टिनी तक, इनकी डेस्टिनी हो आप, नाइन ऑफ पेंटिकल्स, इनका इनका डेस्टिनी हो आप जिसके साथ इनको मैरिज करनी है, पर यहाँ पर ये इंसान रुका हुआ है। वेयर इज द मूवमेंट, आगे एक्शन कहाँ है? नहीं है ना, रुकी हुई एनर्जी है, बिकॉज इस मून और हर्मिट की वजह से ये इंसान अभी रुका हुआ है, क्योंकि आप दोनों का डिवाइन टाइमिंग नहीं आया है गाइज, समझ रहे हो। और ये इंसान डेफिनेटली इस एनर्जी से निकलने वाले हैं, निकलेंगे। हर्मिट आ गया है तो बेफिक्र हो जाओ, निकलेगा ये इंसान, सुधर कर, बदल कर, अच्छा बनकर, गलतियों से कान पकड़कर ये इंसान जो है अब गलतियां दोबारा नहीं करूंगा, इस अंदाज में ये इंसान प्रिपेयर हो रहे हैं। तो डेफिनेटली कदम भी बढ़ाएंगे, आना भी चाहते हैं, आएंगे भी। और क्या क्या होने वाला है आने वाले दिनों में, ब्रांड न्यू बिगनिंग होने वाली है। और क्या गाइस, वहां पर देखिए नाइन ऑफ वैंड्स है जो फेल, फेलियर को दिखा रहा है कि फेलियर मानते हैं अपने आप को। तो एस ऑफ कप्स आया है जो बता रहा है कि ये इंसान न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं, अभी नहीं कर रहे, कर रहे और करेंगे नहीं, अभी कुछ कुछ दिनों के लिए नहीं करेंगे गाइस, कुछ समय लगेगा यहाँ पर, ठीक है। तो न्यू बिगनिंग भी होगी, इनकी तरफ से ही होगी, प्यार ऑफर भी ये करेंगे, स्टार्टअप भी आप दोनों के बीच में होंगे और उसके बाद सुकून होगा आप दोनों के रिलेशनशिप में उसके बाद, क्योंकि एस ऑफ कप्स की यहाँ पर प्यार और सुकून दोनों की ही एनर्जी होती है। ये देखिए बर्ड है यहाँ पर, कप है यहाँ पर, और ये हाथ जो है ईश्वर का है, यानी कि ईश्वर ही आप दोनों को करीब लेकर आएगा और आप दोनों के रिलेशनशिप में जो सुकून पहले नहीं था वो सुकून आप दोनों को मिलेगा, इस रिलेशनशिप में ऑफर होने वाला है, ठीक है।
और ब्रांड न्यू बिगनिंग के बाद ब्रांड न्यू बिगनिंग को लेकर देखिए तीन तीन एनर्जी, एस ऑफ वैंड्स आया है जो सेक्सुअल अट्रैक्शन को दिखाता है, पैशन, पैशन को दिखाता है, यानी कि आप में ही, आप में ही इनको वो सारा, सारा सुख, सारी खुशी, चाहे वो सेक्सुअल हो, चाहे फिजिकल हो, चाहे वो इमोशनल हो, सारी चीज़ें आप में ही इनको जो है नजर आएगी। देखिए सिर्फ कैसे कहा जा सकता है कि सिर्फ सेक्स होगा यहाँ पर, यहाँ पर प्यार भी है, यहाँ पर आपको जीतने वाली एनर्जी है, यहाँ पर देखिए आपके साथ रोमांटिक पल बिताने वाली एनर्जी है। तो ऐसा बिगनिंग यहाँ पर आप दोनों के रिलेशनशिप में हो रहा है। तो अभी सब ठंडा है, ठंडा पड़ा हुआ है देखिए हर्मिट की वजह से, ठंडा, कुछ नहीं है, कुछ नहीं है, कुछ करने का जुनून नहीं है। और आने वाले दिनों में देखिए तीन तीन एस, तीन तीन एस, सारी चीजें हैं यहाँ पर। चाहे पैसे रुपए से कुछ हो ना हो, क्योंकि यहाँ पर एस ऑफ पेंटिकल्स नहीं आया है, तो हो सकता है कि पैसे रुपए से सक्षम ना हो आपके पर्सन पर, रिलेशनशिप में देखिए हर जगह पर जो है यहाँ पर कामयाबी है, बिगनिंग है, न्यू स्टार्टअप है, समझ रहे हो। तो न्यू बिगनिंग है और रिलेशनशिप का जो अंजाम है गाइस वो जाकर आपका खत्म होता है देखिए मैरिज पर ही। Four of wands, four of wands, दोनों ही सक्सेस, विक्ट्री, मैरिज, ब्लेसिंग्स को दिखा रहा है, अबंडेंस को दिखा रहा है, भरोसा वापस जुड़ने को दिखा रहा है जो टूटा है। यहाँ पर देखिए ये पिलर टूटा है, ये पिलर टूटा है, यहाँ पर पिलर जुड़ा है। देखिए सक्सेस होगा, इस रिलेशनशिप को मिलना ही सफलता है। पर कर्मा फेस करने के बाद गाइस, ये भी मैं बता दूं, कर्मा क्या क्लियर होने के बाद, कर्मा क्लियर अभी तक यहाँ पर हुआ नहीं है, प्रोसेस चल रहा है, काम हो रहा है। अगर यहाँ पर व्हील ऑफ फॉर्चून वर्ल्ड जैसे कार्ड आ जाते तो मैं कह सकती थी कि डिवाइन टाइमिंग आ चुका है, परफेक्ट टाइमिंग आ चुका है। आज की रीडिंग उन लोगों के लिए है जिसका यहाँ पर वो, वो टाइम चल रहा है, ऑन द प्रोसेस है, ऑन द वे है, आ नहीं चुका। देखिए यहाँ पर भी सिक्स ऑफ वैंड्स फिर से नजर आया। मैरिज तो इस इंसान के साथ आपकी पक्की है गाइज, पक्की है। देखिए आएगा वापस, सिक्स ऑफ वैंड्स भी आया है, आएगा ये इंसान, दूर भी है तो आएगा। जैसे गया है, जैसे भागा है आपकी जिंदगी से, वैसे ही दोबारा लौटा दिया जाएगा। आपके ही शरणों में आना है इस इंसान को, आपके ही शरणों में आना है इस इंसान को। क्या कहूं मैं आपसे गाइज, और नहीं भाग सकते गाइज, कर्मा से ना आप भाग सकते हो ना आपके पर्सन भाग सकते हैं। ये इम्पॉसिबल है, भागना इम्पॉसिबल है। जो किया है उसे तो भुगतना ही पड़ेगा। आपने जो किया आप भी भुगत रहे हो, आपके पर्सन ने आपके साथ जो किया वो भी वो भुगत रहे हैं। ब्रेक थ्रू आने वाला है बहुत जल्द। देखिए इस हर्मिट के बाद एक वजह मिलेगी, आप दोनों के एक होने की एक वजह यहाँ पर दी जाएगी, कोई सोर्स मिलेगा। प्रॉब्लम्स है अगर यहाँ पर झंझट जो चल रहा है ना, दीवारें जो चल रही है, वो दीवारें सब हटेगी आपके दोनों के रास्ते के बीच से, आप दोनों के बीच से हट जाएगी। ब्रेक थ्रू आपको देंगे ईश्वर।
आप दोनों के बीच में जो एक अभी जो बीच में जो एक खाई आई है, उस खाई को भरा भरा जाएगा ताकि आप दोनों फिर से जो है एक साथ रीयूनियन हो जाओ, आप दोनों का यूनियन हो जाए, आप दोनों का रिकॉन्सिलेशन हो जाए, आप दोनों जो है दोबारा एक साथ आ जाओ। अभी बहुत लंबी दूरी है आप दोनों के बीच में, तो उस दूरी को, गैप को फिल करने के लिए भी ईश्वर जो है कोई ना कोई माध्यम, कोई ना कोई मीडियम को आप दोनों के बीच में लाएंगे गाइज। अभी इनर वॉइस का कार्ड आया है, डेफिनेटली वही बात है कि इस इंसान की अवेकनिंग चल रही है, चीज़ों को ये इंसान देखे बहुत गहराई से सोच रहा है, अंदर आत्मा की आवाज़ को सुन रहा है, है ना, चेंजेस लाने की कोशिश कर रहा है। इन इनकी अंतरात्मा इनको बार बार कह रही है कह रही है गाइस, इनको सबक सिखा रही है कि तुम गलत थे, तुमने गलत किया है, देखो, समझ रहे हो। तो बहुत खूबसूरत एक जर्नी है इनका, एक सफ़र है और इस सफ़र में आपको जो है डिस्टर्बेंस नहीं करनी है, कर्मा को अपना काम करने देना है, है ना, जैसे चल रहा है वैसे चलना है। अभी आप दोनों का समय जो है ख़राब चल रहा है, डिवाइन टाइमिंग यानी कि ऊपर वाले का समय तो आना बाकी है और वो आकर ही रहेगा, आकर ही रहेगा गाइज, और आप दोनों को जो है सफलता ही इस रिलेशनशिप में मिलनी है। चलिए मैं दो मैसेजेस यहाँ से निकालती हूँ कि आपके पर्सन आपसे और क्या कहना चाहते हैं। You make me laugh constantly. तो आप दोनों जो है you know जब आ, अभी तो आपके पर्सन बिल्कुल देखिएगा इस बिल्कुल हंसी मजाक के मूड में ये इंसान है ही नहीं, हर्मिट है। हर्मिट आता है तो हंसी मजाक, you know ये खिलखिलाना, मौज मस्ती, ये सारी चीज़ें अचानक अपने आप ही जो है कम हो जाती है वैसे भी हर्मिट की एनर्जी में। पर आप वो हो, ये पहले की बात आपसे कह रहे हैं कि तुम वो इंसान हो जिसने हमेशा मुझे हंसाया है, हमेशा जो है मेरे चेहरे पर स्माइल आई है तुम्हारी वजह से, है ना, तुम्हारे वो जोक्स याद आते हैं, तुम्हारी वो बातें याद आती है, यानी कि आपके साथ ये इंसान कभी सैड नहीं होता था। आप दोनों ने बहुत अच्छा क्वालिटी टाइम जो है साथ में बिताया है, ऐसा लगता है इनके इस मैसेज को देखकर, है ना। सभी के लिए नहीं पर कुछ लोगों के लिए आया है ये मैसेज जो मिलकर बहुत इंजॉय करते थे, मुस्कुराते थे, हंसते थे अपने पार्टनर के साथ, उनके लिए आया है ये message number ten. You are the light of my life. Wow guys, ये कह रहे हैं तुम मेरी ज़िंदगी का उजाला हो, तुम मेरी ज़िंदगी का सवेरा हो, और आज नहीं हो आप तो देखो सारे के सारे डार्क एनर्जी, सारे के सारे डार्क एनर्जी। लाइट कहाँ है इस इंसान की ज़िंदगी में, कहाँ है अंधेर? अंधेरे के अलावा क्या आपको देखे, चारों कार्ड्स आपको देखे अंधेरा नजर आएगा यहाँ पर, डार्क, अंधेरा, खालीपन, सुनापन, मायूसी, अकेलापन, है ना। तो ये कह रहे हैं कि तुम ही मेरी ज़िंदगी का उजाला हो, तुम ही वो लाइट हो, है ना, तुम्हारे बिना ज़िंदगी बिल्कुल अधूरी है, सुनसान है इनकी ज़िंदगी गाइस, समझ रहे हो। तो चलिए आप मैसेज भी तीन, दो या तीन मैसेज भी हम निकालेंगे गाइस।
Hope we will meet soon. Hermit खुद एक में उम्मीद, एक जो है उम्मीद की एनर्जी होती है, क्योंकि यहाँ पर आपको लाइट, जहाँ पर भी जिस कार्ड में भी आपको लाइट नजर आ जाए ना, उसमें आपको सोचना है कि इस रिलेशनशिप में उम्मीद है, पॉसिबिलिटीज़ है, संभावनाएं हैं, उम्मीद से भरी हुई होती है ऐसी एनर्जी जहाँ पर सन आपको नजर आता है। सन आपको कहाँ पर नजर आता है? हर्मिट के कार्ड में नजर आता है, हैंग्ड मैन के कार्ड में नजर आता है, सन का खुद का एक कार्ड होता है उसमें आपको नजर आता है, है ना। तो यहाँ पर भी देखिए उम्मीद है, आपके पर्सन उम्मीद कर रहे हैं यहाँ पर कि आप दोनों फिर से एक होगे और फिर से आप दोनों मिलोगे। देखिए ये भी आपके पर्सन भी उम्मीद कर रहे हैं और ये उम्मीद जो यहाँ पर है वो पूरी भी होगी, क्योंकि फ्यूचर बहुत जो है बेहतरीन निकल कर आया है, सक्सेस वाली फ्यूचर निकल कर आई है आप दोनों की, मैरिज वाली फ्यूचर निकल कर आई है। घर वाले नहीं मान रहे, तो मून की जो एनर्जी आई थी है ना, जो मैंने आपसे कहा था डर, फोबिया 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 कहा था ना, तो घर के वजह से आपको ये बता बता रहे हैं, वो आपसे क्या कहना चाहते हैं जो कह नहीं पा रहे। तो ये एक इम्पॉर्टेंट मैसेज है उन लोगों के लिए जिनके बीच में घर वाले आ गए थे, घर वालों की वजह से रिश्ता अगर टूटा था, घर वालों की वजह से मैरिज नहीं हुई, घर वालों की वजह से इनका आपका साथ छोड़कर ये इंसान गया है, तो ये आपसे कह रहे कि अभी भी, और मैंने आपसे शुरुआत में ही कह दिया था कि अभी अभी ये उस परिस्थिति में है ही नहीं, है ना। डिवाइन टाइमिंग पर ही ये इंसान जो है कुछ करेगा, पावर्स में आएगा, अभी नहीं कहा भी था, और वही बात आ गई कि मेरी मजबूरी की वजह घर वाले हैं। I would do anything for you, मैं तुम्हारे लिए कुछ भी कर गुजरूंगा। और ये भी फ्यूचर एनर्जी अभी तो करने से रहे गाइस, <laughs> अभी तो करने से रहे, है ना, पर ये फ्यूचर वाली बात निकल कर आई है कि मैं तुम्हारे लिए कुछ भी करूंगा। अभी अगर आप इसे कहोगे ना कि इसे प्रेजेंट में आप बताओ दीदी, तब भी मैं आपसे नहीं कहूंगी, क्योंकि ये अभी उस स्थिति में है ही नहीं। ग्रहण चल रहा है, हर्मिट चल रहा है, ये कोई मामूली बात नहीं है गाइस। ब्रेक थ्रू आएगा, वो समय आएगा, डोंट वरी, वो समय आएगा जब ये इंसान आपके लिए कुछ भी कर गुजरेंगे, उससे पहले नहीं, ठीक है गाइस। तो ये थी आपकी पर्सन की तरफ से वो सारी चीज़ें, वो हकीकत जो ये आपसे कहना चाहते थे। आई होप आपको समझ में आ गई है एंड आई होप आपको रीडिंग पसंद आई है। तो गाइज वीडियो पर एक एक लाइक करना, शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना। मैं मिलूंगी आपसे फिर से नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक आपको रखना है अपना बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। I love you all, take care, नमस्ते एंड बाय बाय गाइज।